नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि katcon cream का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, katcon cream को कैसे लगाना चाहिए और katcon cream की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि katcon cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। कैटकोन एक ब्रांड नेम है। katcon cream के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन कीटोकोनाजोल होता है। katcon cream एक एंटीफंगल दवा है। katcon cream का उपयोग त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा पर रेड या सफेद रंग के धब्बे होना, त्वचा पर खुजली व जलन होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर दाद होना, त्वचा का पपड़ी बनकर उतरना, त्वचा में जख्म होना और त्वचा का सफेद व नर्म होना आदि लक्षण फंगल इन्फेक्शन होने पर दिखाई देने लगते हैं। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। इसके अलावा सिर की त्वचा में डैंड्रफ होने पर और सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर भी katcon cream का उपयोग किया जाता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस डैंड्रफ का ही एक गंभीर रूप है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर त्वचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी बहुत ज्यादा गंभीर रूप से गिरने लगती है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को Subscribe करना न भूलें। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में katcon cream की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में katcon cream की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन होना, त्वचा में खुजली होना और त्वचा में रेडनेस होना आदि side effects katcon cream की वजह से हो सकते हैं। अगर आपको katcon cream को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना ज्यादा होती है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण katcon cream की वजह से एलर्जी होने पर हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि katcon cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। katcon cream को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से पानी से धो लेना चाहिए और हाथों व प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद katcon cream की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगानी चाहिए और katcon cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। katcon cream को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इन्फेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। आमतौर पर डॉक्टर katcon cream को दिन में दो बार लगाने की सलाह देते हैं। डॉक्टर katcon cream को दो सप्ताह से लेकर छह सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकता है। katcon cream की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है।
इसलिए आपको katcon cream को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लगाना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि katcon cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। फंगल इन्फेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है, इसलिए जब तक फंगल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों और शारीरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। katcon cream को आंख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। पैरों में फंगल इन्फेक्शन होने पर ऊनी या सिंथेटिक सामग्री से बनी जैसे नायलॉन की जुराबों को न पहने और कॉटन से बनी जुराबों को पहने। इसके अलावा सैंडल या अच्छे हवादार जूते पहने। वैसे katcon cream प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को katcon cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका katcon cream से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।